सोलन में नगर निगम के विरोध को लेकर किसान संघर्ष समिति ने कुछ दिन पहले ही मिनी सचिवालय के बाहर प्रदर्शन किया था। इस प्रदर्शन की अध्यक्षता भाजपा नेता कांति स्वरूप शर्मा ने की थी, जिसमें प्रदेश सरकार और मुख्यमंत्री के खिलाफ नारेबाजी भी की गई थी और प्रदेश सरकार की मंशा पर सवाल उठाए गए थे। संघर्ष समिति ने नगर निगम में गाँवों को न शामिल करने की मांग सरकार के समक्ष रखी थी। जिस दिन ये प्रदर्शन हुआ था, उससे अगले दिन ही संघर्ष समिति के अध्यक्ष ने इस्तीफा देकर संघर्ष को खत्म भी कर दिया था। जिला प्रशासन ने प्रदर्शन करने वाले कुछ लोगों के खिलाफ मामले भी दर्ज किए थे, जिसकी वजह से किसानों में गहरा रोष देखने को मिल रहा था। उनका कहना है कि प्रदेश सरकार उनकी आवाज़ को दबाने के लिए तरह तरह के हथकंडे अपना रही है, लेकिन कुछ भी हो जाए वे अपने गाँव की एक इंच जमीन नगर निगम में शामिल नहीं होने देंगे, जिसके चलते गाँव के प्रतिनिधियों ने बैठक का आयोजन किया और आगे की रणनीति बनाई। किसान संघर्ष समिति के प्रवक्ता नीरज भारद्वाज ने बताया कि उन्हें पता चला है कि जिला प्रशासन द्वारा किसान संघर्ष समिति के कार्यकर्ताओं पर विरोध प्रदर्शन करने पर मामले दर्ज किए गए हैं। वहीं जो भाजपा नेता उनके साथ संघर्ष कर रहे थे, उन पर दबाव बनाकर या पद का लालच देकर इस संघर्ष से दूर किया गया है, लेकिन उनके जाने से ये संघर्ष खत्म नहीं होने वाला। उन्होंने कहा कि अगर उनका प्रदर्शन गलत था तो पिछले कल भी भाजपा ने सचिवालय के बाहर प्रदर्शन किया था, तो वो उस पर भी कार्रवाई करे। उस प्रदर्शन को देखकर पुलिस और जिला प्रशासन ने अपनी आँखें क्यों बंद कर दी हैं, इसका जवाब भी वे प्रशासन से मांगना चाहते हैं।
देखिए, जो हमें पता लगा है, बाकी तो अभी हमें इसके बारे में ज़्यादा जानकारी नहीं है। तो बताया यह गया है कि 269, 270 और 34 आईपीसी में हमारे खिलाफ मुकदमा दायर किया गया है कि सोशल डिस्टेंसिंग का पालन नहीं हुआ और कोई भड़काऊ भाषण दिए गए। पर मेरे ख्याल से तो हमें कोई ध्यान नहीं आता कि कोई भड़काऊ भाषण वहाँ हुआ। और आपने पूरा देखा ही होगा, आपने रैली कवर की होगी, तो कहीं भी लोगों ने कोई ऐसा नहीं हुआ कि कोई तोड़ फोड़ हुई, कहीं किसी का लड़ाई झगड़ा हुआ। शांतिपूर्ण ढंग से लोग वहाँ खड़े थे। तो और डीसी महोदय जब मिलना नहीं चाह रहे थे तो स्वाभाविक है कि लोगों को गुस्सा आना था और वो लोगों का गुस्सा फूटा। सरकार की मंशा का तो मैं नहीं बता सकता कि सरकार की मंशा है शायद, पर यहाँ के जो कुछ चुनिंदा लोग हैं, यहाँ के जो कुछ चुनिंदा लोग हैं या बिल्डर लॉबी है या जिनको हमारे सच से परेशानी हुई होगी, तो उन उनकी वजह से ये हुआ होगा। और अगर शायद कुछ गलती भी हुई है तो चलो ठीक है, प्रशासन ने अपना काम किया, पर प्रशासन अपनी आँखें तब क्यों मूंद लेता है कि उसी के बाद ही कल ही एक रैली हुई है, तो फिर अपनी प्रशासन ने आँखें क्यों बंद कर दी और फिर वो भड़काऊ भाषण क्यों नहीं देखे और फिर क्यों नहीं देखा कि कल कल भी भड़काऊ भाषण दिए गए हैं। प्रियंका वाड्रा जी का बोला गया कि घर तोड़ दिया जाएगा, तो फिर वो क्या भड़काऊ भाषण नहीं था? और कल सोशल डिस्टेंसिंग, कल कहाँ थी सोशल डिस्टेंसिंग?
तो शायद क्या पता जैसे तीन दिन बाद हमारे खिलाफ केस हुए तो उनके खिलाफ भी होंगे तीन दिन बाद, शायद इतना अभी पुलिस अपनी छानबीन कर रही हो। देखिए, मैं आपके चैनल के माध्यम से दोबारा कह रहा हूँ कि माननीय जयराम जी को यहाँ सोलन में क्या परिस्थिति है इसके बारे में ठीक तरीके से अवगत नहीं कराया जा रहा है। अब वो किन कारणों से नहीं कराया जा रहा है, कोई बोल रहा है कि इसमें कांग्रेस की बी टीम है या कोई ये है या वो सो, पर मैं आपके माध्यम से एक चीज़ और ध्यान करा दूं, जब कांग्रेस गवर्नमेंट के टाइम में ये नगर निगम बनाने की किया गया था और गांव को इसमें इंक्लूड किया जा रहा था, तो उस टाइम भी लोगों ने उसका विरोध किया था। तो उस टाइम की टीम को आप क्या कहेंगे? आज की डेट में जो मैं दोबारा कहूँगा, जो दो तीन लोग हमारे बीच के ही आप छोड़ के चले गए हैं या जो बोल रहे हैं कि अब हम हमारे को ज़रूरत नहीं है। सबसे पहली बात तो मैं आपको कहना चाहूँगा कि जब वो शनिवार को माननीय मुख्यमंत्री जी से मिल के आए तो उन्हें तो उसी दिन प्रेस कॉन्फ्रेंस करनी चाहिए थी कि मुख्यमंत्री जी से वो मिल गए हैं और माननीय मुख्यमंत्री जी ने आश्वासन दिया कि पंचायतों को नहीं लिया जाएगा। सबसे पहली बात उन्होंने नहीं किया। एतवार को भी उन्होंने कोई ऐसा लोगों को नहीं बताया, उनसे पूछा भी गया तब भी नहीं। और सोमवार की जो रैली थी उसमें तो लीड तो उन्होंने ही किया और उन्हीं के कहने पे सारा ये हुआ है। आज की डेट में अब वो कह रहे हैं कि नहीं जी हम तो ऐसा, या किसी डर के कारण या प्रलोभन के कारण, तो वो उस बारे में वो आपको ज़्यादा सही अवगत करा सकते हैं। मेरे ख्याल से आप उनसे पूछे कि उनके ऊपर क्या दबाव था या क्या प्रलोभन था जो उन्हें उस तरफ को जाना पड़ा।